अस्सलाम वालेकुम। Welcome to MCPS online classes, class fourth, subject Hindi. प्यारे बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर नंबर नाइन किया था। उसके बाद हम चैप्टर नंबर टेन और इलेवन हमने हमारे सिलेबस से हटा दिया है। आज हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व करेंगे, जिसका नाम है सुनीता की पहिया कुर्सी। बच्चों, आपको बार बार एक मैसेज दिया जा रहा है कि आपको अपने नोटबुक में जितने भी चैप्टर करवाए हैं वो कंप्लीट कर कर, व्याकरण का काम भी और हिंदी का काम भी कर कर हर वेडनेसडे को अपनी सारी नोटबुक को स्कूल में सबमिट करना है ताकि उसको चेक की जा सके। इसके अलावा आपको वर्कबुक और वर्कशीट भी दी जाती है, जिसको भी आपको फिल करके अपनी स्कूल में सबमिट करना है। इसी के आधार पर बच्चों आपको मार्किंग की जाएगी। ठीक है बच्चों, तो आज हम शुरू कर रहे हैं हमारा चैप्टर नंबर ट्वेल्व। सुनीत, आप सभी मेरे पीछे पीछे दोहराइएगा ताकि आपको उच्चारण करने में कोई तकलीफ़ ना हो। सुनीता सुबह सात बजे सोकर उठी। कुछ देर तो वह अपने बिस्तर पर ही बैठी रही और वह सोच रही थी कि आज उसे क्या क्या काम करने हैं। उसे याद आया कि आज तो बाज़ार जाना है। सोचते ही इसकी आंखों में चमक आ गई। सुनीता आज पहली बार अकेले बाज़ार जाने वाली थी। इस चैप्टर में आपको फ़ोटो में सुनीता नाम की एक लड़की दिखाई गई है बच्चों, जो आपकी तरह ही छोटी सी प्यारी सी एक बच्ची है। वो जब सुबह सात बजे उठती है तो अपने बिस्तर पर कुछ देर रुक कर सोचने लगती है कि आज उसे कौन कौन से काम करने हैं। तो उससे दिमाग में आया कि आज तो मुझे बाज़ार जाना है। उसने अपने टांगों को हाथ से पकड़ कर खींचा और उन्हें पलंग से नीचे की ओर लटकाया। फिर पलंग का सहारा लेती हुई अपने पहिया कुर्सी तक बढ़ी। सुनीता चलने फिरने के लिए पहिया कुर्सी की मदद लेती है। आज वह सभी काम फुर्ती से निपटाना चाहती थी। हालांकि कपड़े बदलना, जूते पहनना आदि उसके लिए कठिन काम है, पर अपने रोज़ाना के काम करने के लिए उसने स्वयं ही कई तरीके ढूंढ निकाले हैं। आठ बजे तक सुनीता नहा धोकर तैयार हो गई। बच्चों, इस कहानी में जो सुनीता नाम की लड़की दी हुई है उसके दोनों पैर खराब हैं। खराब कहने का मतलब क्या है, उसके दोनों पैर काम नहीं करते। जब आपको पता है कि अगर छोटी सी तकलीफ़ पर ही हम सहम जाते हैं तो वो छोटी सी बच्ची है आप ही की तरह, उसके दोनों पैर अगर काम नहीं करते हैं तो वो अपना सारा काम करने के लिए किसी दूसरे पर डिपेंड है, मतलब कोई और उसके दूसरे काम भी करता है। लेकिन वो इतनी समझदार है बच्चों कि अपना काम वो खुद करने लगती है किसी न किसी तरीके से ढूंढ कर। तो उसे जब बाज़ार जाना है तो वो चाहती है कि क्यों ना मैं फटाफट सारा काम कर लूँ। तो वो अपने बिस्तर से अपने पैरों को लटकाती है दोनों हाथों से और फिर अपना फटाफट सारा काम फुर्ती से निपटाती है और एक घंटे में मतलब आठ बजे तक वो नहा धोकर तैयार हो जाती है।
माँ माँ ने मेज पर नाश्ता लगा दिया था। माँ, अचार की बोतल पकड़ाना, सुनीता ने कहा। अलमारी में रखी है, ले लो, माँ ने रसोई घर से जवाब दिया। सुनीता खुद जाकर अचार ले आई। नाश्ता करते करते उसने पूछा, माँ, बाजार से क्या क्या लाना है? एक किलो चीनी ले आनी है, पर क्या तुम अकेले संभाल लोगी? पक्का, सुनीता ने मुस्कुराते हुए कहा। सुनीता ने माँ से झोला और रुपए लिए और अपनी पहिया कुर्सी पर बैठकर वो बाजार की ओर चल दी। देखो बच्चों, आपको फोटो में दिखाई दे रहा होगा, छोटी सी लड़की पहिया गाड़ी पर, जिसको हम व्हील चेयर कहते हैं, उस पर बैठी हुई है। वो फटाफट नहा धोकर तैयार हुई और उसकी माताजी किचन में उसके लिए नाश्ता बना रही है। जब उसने अचार की बोतल मांगी तो उसकी मम्मी ने बोला अलमारी में रखी है, मतलब वो उस काम के लिए भी मम्मी पर डिपेंड नहीं है, वो खुद जाती है अपने दोनों पैरों को संभाल कर और अचार की बोतल ले आती है। फिर मम्मी ने बोला कि बाज़ार से एक किलो चीनी लानी है, तो वो मुस्कुराते हुए कहती है कि मम्मी मैं ले आऊँगी। आज वो पहली बार अकेले बाज़ार जा रही है तो उसकी माताजी थोड़ी सी डरी हुई है, सहमी हुई है कि वो अकेले ये काम कैसे करेगी। सुनीता को सड़क की ज़िंदगी देखने में मज़ा आता है। चूँकि आज छुट्टी है इसलिए हर जगह बच्चे खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते, गेंद खेलते देखती रही। वो थोड़ी सी उदास हो गई। वह भी उन बच्चों के साथ खेलना चाहती थी। खेल के मैदान में उसे एक लड़की दिखी जिसकी माँ उसे वापस लेने के लिए आई थी। दोनों एक दूसरे को टुकर टुकर देखने लगे। अब क्योंकि वो भी एक छोटी बच्ची है बच्चों आप ही की तरह, तो उसको भी क्या लग रहा है कि काश मैं भी खेल पाती, दौड़ पाती, भाग पाती, है ना, जैसे दूसरे बच्चे रस्सी कूद रहे हैं, जैसे दूसरे बच्चे गेंद पकड़ रहे हैं, है ना। तो उसे भी थोड़ा सा बुरा लगा और वो भी थोड़ी सी उदास हुई। लेकिन फिर उसे मैदान में कौन दिखाई दिया? एक लड़की जिसकी मम्मी उसे लेने के लिए आई थी और वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। फिर सुनीता को एक लड़का दिखा। उस बच्चे को बहुत सारे बच्चे छोटू छोटू बुलाकर चिढ़ा रहे थे। उस लड़के का कद बाकी बच्चों से बहुत छोटा था। सुनीता को यह सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। रास्ते में कई लोग सुनीता को देखकर मुस्कुराए, जबकि वो उन्हें जानती तक नहीं थी। पहले तो वो मन ही मन खुश हुई, परंतु फिर सोचने लगी कि ये सब लोग मेरी तरफ भला इस तरह क्यों देख रहे हैं। खेल के मैदान वाली छोटी लड़की सुनीता को दोबारा कपड़ों की दुकान के सामने खड़ी मिली। उसकी माँ कुछ कपड़े देख रही थी। तुम्हारे पास ये अजीब सी चीज़ क्या है? उस लड़की ने सुनीता से पूछा। यह तो बस एक, सुनीता जवाब देने लगी, परंतु उस लड़की की माँ ने गुस्से में आकर लड़की को सुनीता से दूर हटा दिया। जो बच्चों लड़की उसे जो गार्डन में मिली थी, बगीचे में मिली थी, जो उसे बहुत पसंद आई थी और दोनों एक दूसरे को देख रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, वो लड़की कहाँ मिलती है? थोड़ी देर बाद भी उन्हें एक दुकान पर दिखाई पड़ते हैं।
जब सुनीता चीनी लेने के लिए जाती है तो उन्हें कपड़ों की दुकान पर फिर से वो लड़की ही दिखाई पड़ती है। उसी तरीके से वहाँ गार्डन में बहुत से बच्चे खेल रहे थे, जिनकी हाइट मतलब उनका जो कद है वो अच्छा खासा लंबा था सब बच्चों की तरह, लेकिन एक बच्चा ऐसा भी दिखाई दिया जिसका कद बिल्कुल छोटा सा था और सब बच्चे उसे चिढ़ा रहे थे। ऐसा देखकर सुनीता को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, क्योंकि उसमें कुछ कमी है, उसका हाइट कम है, उसका कद कम है, लेकिन दूसरे बच्चों उनको क्यों चिढ़ा रहे हैं। उसी तरीके से सुनीता के भी पैर काम नहीं करते हैं, है ना। लेकिन वो लड़की उससे बात करना चाह रही थी, लेकिन उसकी मम्मी ने उनको गुस्सा कर दिया। इस तरह का सवाल नहीं पूछना चाहिए फरीदा, अच्छा नहीं लगता, माँ ने कहा। मैं दूसरे बच्चों से अलग नहीं हूँ, सुनीता ने दुखी होकर कहा। उसे फरीदा की माँ का व्यवहार समझ में नहीं आया। अंत में सुनीता बाजार पहुँच गई। दुकान में घुसने के लिए उसे सीढ़ियों पर चढ़ना था। उसके लिए यह नहीं कर पाना बहुत मुश्किल था। आसपास के सब लोग जल्दी में थे, किसी ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। अब जब उसने ये वो जो लड़की मिली थी, वो लड़की उससे बातचीत करना चाह रही थी, उस लड़की ने उससे पूछा कि सुनीता तुम्हारे पास में ये जो कुर्सी है ये क्या है? तो उस लड़की की मम्मी ने उसे मना कर दिया कि इस तरीके की बात तुम्हें नहीं करनी चाहिए। उस लड़की का क्या नाम है बच्चों? फरीदा। मतलब फरीदा तुम्हें ऐसे तरीके की बात नहीं करनी चाहिए। तो सुनीता को उसकी मम्मी का ये व्यवहार थोड़ा सा अलग सा लगा, उसे समझ नहीं आया कि वो आंटी ऐसा व्यवहार क्यों कर रही हैं। फिर भी सुनीता ने उसे इग्नोर किया और वो बाज़ार की तरफ चल दी। जब उस दुकान पर चीनी लेने के लिए गई तो वहाँ सीढ़ियाँ बनी हुई थी, क्योंकि वो व्हीलचेयर पर थी, पहिए वाली कुर्सी पर थी, तो वो नहीं चढ़ पा रही थी। उसने देखा इधर उधर कि शायद कोई उसकी हेल्प कर दे, बट कोई उसकी हेल्प नहीं कर रहा था, सब अपने अपने काम में व्यस्त थे। अचानक जिस लड़के को छोटू कहकर चिढ़ाया जा रहा था वो उसके सामने आकर खड़ा हो गया। मैं अमित हूँ, उसने अपना परिचय दिया। क्या मैं तुम्हारी कुछ मदद करूँ? मेरा नाम सुनीता है। सुनीता ने राहत की सांस ली और मुस्कुराकर बोली, पीछे के पहिए को पैर से जरा दबाओगे? हाँ हाँ ज़रूर, कहते हुए अमित ने पहिया कुर्सी को टेढ़ा कर कर उसके अगले पहिए को पहली सीढ़ी पर रखा। फिर उसने पिछले पहिए को भी ऊपर चढ़ाया। सुनीता ने अमित को धन्यवाद दिया और कहा कि अब मैं दुकान तक खुद पहुंच सकती हूँ। अब क्या हो रहा है बच्चों, जिस लड़के को बार बार चिढ़ाया जा रहा था छोटू छोटू, वो लड़का वहाँ उसे मिल गया और उसने बोला कि मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ ताकि तुम क्या कर सको, आराम से उस दुकान में चढ़ सको। तो सुनीता को अच्छा लगा और उसने कहा ठीक है, तुम पीछे के पहिए को थोड़ा सा दबाओ ताकि मैं आसानी से सीढ़ियों पर चढ़ सकूँ। प्यारे बच्चों, आज हम हमारा चैप्टर यहीं तक करेंगे। आगे का चैप्टर हम अगले वीडियो में करेंगे। आप इस चैप्टर को फिर से दोहराइएगा बच्चों, ताकि आपको पढ़ने में कोई भी तकलीफ़ हो तो वो दूर हो जाए। ठीक है बच्चों, अल्लाह हाफिज़।